पूर्विधान सभा स्पीकर कुलदीब शर्मा ने आज करनाल में इगनीजी रेस्टूरेंट में प्रेस कॉन्फरेंस का आजन किया इस दोरान उन्होंने मुझूदा केंद्री सरकार को नागरिक संशोधित बिलेवम अन्ने मुद्धो पढगेरा इस मोके पर अल्प संख्यक प्रकोष के पूरव चेर्मेन सर्दार्ति लोचन सिंग के अलावा ने कॉंग्रेसी मौझूद रहे उन्होंने कहा कि मुख्य मंतरी द्वारा करनाल में कोई भी विकासकारे नहीं करवाए गए है इस मोके पर उन्होंने 14 दिसंबर को दिल्ली में होने वाले कॉंग्रेस पार्टी के राश्टे सम्मेलन में बढ़ चड़कर भाग लेने का आहवान भी किया अधिने बड़े स्केल का गोटाला मुख्य मंतरी की सेहमती के विना नहीं है मुख्य मंतरी की जानकारी के विना ये गोटाले संभव नहीं है और मुख्य मंतरी को जानकारी है तो मुख्य मंतरी इस बारे में इमांदार मुख्य मंतरी इस बारे में अपनी इमांदारी का सबूत क्यों नहीं दे रहे यह क्यों नहीं कह रहे हैं चलो अर्याना सरकार क्यों छोड़िए केंदर से हम सीवी आई से इसकी इसकी इन्वेस्टिशन इतना बड़ा गोटाला है तो मैं सीधा सीधा रोप लगा रहा हूं कि मुख्यमंतरी की जानकारी के बिना यह गोटाला संभव नहीं है कि यह उच्च की इसकी उच्च स्तरिय जाच होनी चाहिए थी यह वहीं से सारे मिली भकर अगर कि भावंतर परपाई योजना और मुग्री वी है कोई लाग नहीं बहुत है यह अग्रीकल्चर सेक्टर की वादा कि देश में आर्थिक हालात बारतिय जन्ता पार्टी की गलत नीतियों के कारण दिन प्रति जिन बद से बदतर हो रहे हैं कोई नई इंवेस्टमेट नहीं है कोई नई इंडस्ट्री नहीं आ रही है कोई नई एंप्लॉइमेंट अपर्चिनिटीज नहीं रही हैं और बेरोजगारों की संख्या बढ़ रहे हैं और यहीं कारण है कि भारतिय जंता पार्टी जो राष्ट्रियवाद और राष्ट्रवाद का सहरा लेकर चुनाओं की वहतर्णी पार हुई थी उनिस मैं 2019 में वो उसके बाद तीन सो स्थप्तर जैसा कदम उठाकर और राम मंदिर का फैसले पर भारतिय जंता पार्टी अपनी पीट ऐसे थपता रही है जो सुप्रीम कोर्ट पर प्रशंद चिंद लगता है और मैं कह रहा है और रोप लगा रहा हूं कि सुप्रीम कोर्ट के कोशिश कर लिया कोई कर ने भारतिय जंता पार्टी ऐसे प्रस्तत कर रही है जैसे जज्जमेंट लिखा तो उन्ने हो और सुनाया हो सुप्रीम कोर्ट ने पढ़कि उसकी साबाशी लूटने कोशिश कर रही है कि इसी बात की विज़े से आप देख रहे हैं कि राम बंदिर जैसे मुद्द का इतना सुप्रीम कोर्ट से फुल बेल्ट से फैसला होने के बावजूद भी देश के लोग भारतिय जंता पार्टी की धर्म की राजनिती के नाटक को समझ कर इस पर कोई प्रतिकरिया नहीं ना थीजोग संथर का लाव हुआ अर्याने में चुना होए महराश्टर में परदान्वंति ने साथ रेली की साथ रेली में थीजोग संथर की जिकर किया लेकिन न कोई लाव लेकिन बारतिय जिम्ता पार्टी का राष्ट्रवाद और धर्म के नाम पर राजनिती का नारा लोगों के समझ भी आजका है और यही कारण है कि अब यह एक नया बिल लेकिया है कि इसलिए कर रहे है कि जो लोग मैंनोरिटी के अफगानिस्तान पाकिस्तान और बंगलादेश से इंदुस्तान में हैं को नागरिकता दी जाए लेकिन इसके पीछे खेल दूसरा है इसके पीछे खेल है लोगों को आपस में बाटने की राजनिती को कॉंटिनेटी देने का इसको निरंतरता देने का खेल है यह कभी भारत के संविधान के अनुसार नहीं हो सकता जब भी कोर्ट में चैलेंज होगा सीए बी ओंदे हूंगे आपकी आस में समस्ता होंके इतियास के साथ अगर तो इसी पखात की तोड़ मरोड की गई है कि सर्वता अनुचित है किसी भी वेक्षितों का विर्थी का जादी विशेश करता है तो मैं उसका रोद भी करता हूं इस करका से पानीवत फिलम के अंदर तो इसके साथ च्छड़ च्छड़ करने कोशिश करता है जिन लोगों में रोश है उनके रोश को समस्ते पे सरकार को इस पर दुरग बें इस बात को सुनकर बड़ी खुशी हुए कि कनाल में कीता दवार बना है मुझे इस बात को सुनकर और भी जाज़ा खुशी हुए कि मुख्यमंतरी गेर जेब में गीता रखते हैं मेनी गीता रखते हैं नहां उनका बयाना है लेकिन उस गीता में लिखा क्या है उसको पढ़ने की जहमत रखे जी गीता कहती है कि सच बोलना चाहिए यह सरकार मुख्यमंतरी जी कब सच बोलना शुरू करेंगे मुझे इस बात की इंजार प्यासी से लेकर अब तक बिलता रहा चुनाओ को दरान भी आपने जितना से योग मेरे को देशते सचाला लिया उसका धनावाद करता हूँ और पहली जन्वरी से दो जाब बीसे मैं एक सब्सक्राइब करना जाना हूँ करनार के लोगों के लिए करनार के मतदाओं के गोशनाएं की पूरा नहीं उत्रपाएं उनको लेकर पहली जन्वरी से ही मैं सब्सक्राइब करूँगा मैं भीर करता हूँ आपका सेहों मिलता रहेगा हमारे बीज में कुली फिर्मा जी है इनको नहीं जानते है कर कोई दंद सामा जी जो हमारे अपहले वहाँ के भई है आपका सेहे रहे पाने की लिए बेल इकन को लिक तर हमारे चैनल को लाइप, शेर और शॉच्छाइब करें है एन्ने वान